Welcome class tenth. आज यार हम इस वीडियो में पढ़ेंगे यार पॉलिनॉमियल्स का सेकंड पार्ट, ठीक है यार। इसमें हम क्या पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे relation between polynomial and its zeros, ठीक है। आखिर क्या रिलेशन होता है एक polynomial में और उसके Zeroes में, उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बेसिकली हम दो ही तरह के पॉलिनॉमियल्स उठाएँगे, कौन कौन से, एक आपके होंगे क्वाड्रेटिक यानी डिग्री टू, ठीक है, डिग्री टू, और दूसरे हो गए आपके क्यूबिक पॉलिनॉमियल्स जिनकी डिग्री कितनी होती है, थ्री, ठीक है। इनके रिलेशन देखेंगे, रिलेशन कैसे देखेंगे, ठीक है। आखिर Zeroes को आप कैसे रिलेट कर सकते हो मैथ्स में, तो यार मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस में हम पढ़ते क्या हैं, ऑपरेटर्स पढ़ते हैं ना। ऑपरेटर क्या क्या होते हैं, प्लस माइनस इंटू डिवीजन, ठीक है। तो यार अगर प्लस है तो ये होगा रिलेशन, ये होगा और ये होगा, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं ये बता दूं यार, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलना, वीडियो को एंड तक जरूर देखना, और अगर कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछना, मैं पूरी कोशिश करता हूँ उनको कवर अप करने की, ठीक है। तब तक ले यार स्टार्ट करते हैं relation between a polynomial and its zeros, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने उठाया क्वाड्रेटिक polynomial. कैसा, क्वाड्रेटिक। क्वाड्रेटिक से क्या मतलब होता है, degree is equal to two, degree is equal to two, ठीक है। A x squared plus b x plus c एक polynomial है, क्वाड्रेटिक polynomial है, जिसके रूट्स क्या हैं, रूट्स कह लीजिए या Zeroes कह लीजिए, ठीक है, जिन पे polynomial कितनी वैल्यू देगा, वैल्यू ऑफ polynomial कितनी होगी, वैल्यू ऑफ polynomial होगी आपकी is equal to zero, ठीक है। कितनी होगी polynomial की वैल्यू, जीरो, ठीक है। जैसे अगर सम ऑफ रूट्स, ठीक है, सम ऑफ रूट्स की बात करें तो वो होता है माइनस बी अपॉन ए, ठीक है। अल्फा प्लस बीटा कितना होता है, इसकी वैल्यू होती है आपकी माइनस बी अपॉन ए, ठीक है। माइनस बी अपॉन ए मतलब minus times of coefficient of x, minus times of coefficient of x upon coefficient of x squared, ठीक है। अल्फा माइनस बीटा, ठीक है, डिफरेंस ऑफ रूट्स, ठीक है। अच्छा यार ये डिफरेंस है यानी इसमें मॉड लगेगा हमेशा ये, ठीक है। डिफरेंस ऑफ रूट्स की क्वांटिटी क्या है, हमेशा एक पॉजिटिव क्वांटिटी है, ठीक है। हमेशा ये क्वांटिटी आपकी पॉजिटिव रहेगी, यानी आप यहाँ पे भी मॉड लगाओगे, ठीक है, मॉड लगाओगे। अल्फा माइनस बीटा होगा under root d upon a. D क्या होता है यार, डी को हम कहते हैं डिस्क्रिमिनेंट। क्या कहते हैं, डिस्क्रिमिनेंट कहते हैं, ठीक है। डिस्क्रिमिनेंट डी बराबर b squared minus four a c, ठीक है। क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ एक्स का स्क्वायर कर दो, ठीक है, जो एक्स का कोएफिशिएंट है उसका स्क्वायर कर दो, minus four times of constant term into coefficient of x squared, ठीक है। ये होता है आपका डिस्क्रिमिनेंट। इसके ऊपर अंडर रूट लगा दोगे तो ये हो जाएगा under root d upon coefficient of x squared, ठीक है। इससे निकलता है आपका alpha minus beta. Alpha into beta क्या होता है, अल्फा इंटू बीटा क्या होता है बेसिकली यार, ये कुछ होता नहीं है, ये होता है आपका प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। क्या होता है, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट ठीक है, product of roots, product of root से आपका कितनी वैल्यू निकलेगी, सी अपॉन ए, ठीक है, constant term upon coefficient of x squared. ये होता है आपका क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटिक polynomial है रूट्स का प्रोडक्ट, रूट्स की प्रोडक्ट कितनी वैल्यू देगा, ठीक है, इस तरीके से हम निकालते हैं। यार अगर आप सही से देखो तो आपको अल्फा प्लस बीटा पता चल गया है, ठीक है, अल्फा प्लस बीटा पता चल गया है, अल्फा माइनस बीटा पता चल गया है और अल्फा इंटू बीटा। तो क्या आप ऐसे भी रूट्स निकाल सकते हो बस क्या बोलते हैं polynomial को देखकर, ठीक है। देखते हैं अगले स्टेप में, ठीक है। आप यहाँ तक तब तक के लिए नोट कर लीजिए। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मन कर रहा था यार, बहुत देर फालतू खड़े रहो तो अच्छा नहीं लगता ना, मस्ती करते रहनी चाहिए भाई। पढ़ाई का ये मतलब थोड़ी है यार कि मस्ती वस्ती गई बाढ़ में एक दिन में पच्चीस घंटे पढ़ो बैठ के और ये नौटंकी करो, ये कोई ज़रूरी नहीं होता, ठीक है। मेन मैटर करता है कि जो पढ़ रहे हो वो पाँच मिनट में अगर आपने देखा है, ठीक है, तो पाँच मिनट में आपको समझ में आया कि नहीं, ठीक है, ये मेन चीज़ मैटर करती है मेरे लिए तो। चलिए यार अब करते हैं हम लोग क्वेश्चंस को करते हैं, ठीक है। जैसे मैं एक क्वेश्चन ले लेता हूँ, x square minus five x plus six is equal to zero, ठीक है। ये क्या है आपका, ये तो यार एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गई, ठीक है। हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन हटा देते हैं, अगर इक्वल्स टू हटा देते हैं तो ये polynomial बन गया वापस से, ठीक है, ये आपका एक polynomial बन गया। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा है, if the zeroes are alpha and beta, ठीक है, Zeroes क्या है इसके, इसके Zeroes हैं अल्फा एंड बीटा, कितने, अल्फा और बीटा हैं इसके Zeroes, ठीक है। तो ये कहना चाहता है यार कि अगर इसके Zeroes अल्फा और बीटा हैं तो आप निकालिए सम ऑफ रूट्स, ठीक है। ये पूछ रहा है आपसे सम ऑफ Zeroes, ठीक है, और इसको मान लेते हैं जी ऑफ एक्स, मान सकते हैं ना, ठीक है, ऑफ जी ऑफ एक्स, ठीक है। ये कितना है ये बताइए, मैं चाहूँगा करते रहो जब तक मैं नीचे लिख रहा हूं, ठीक है। अल्फा बीटा क्या है, अल्फा इंटू बीटा कितना होगा, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, ठीक है, Zeroes लिखूं या रूट्स लिखूं,
सेम चीज है।
ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, यार ये दोनों इक्वल हैं, ठीक है, Zeroes और रूट्स दोनों इक्वल होते हैं ऑफ जी ऑफ एक्स, ठीक है। हमने polynomial माना है जी ऑफ एक्स, आप निकालिए। मेरे हिसाब से मैंने क्या बताया था, अल्फा प्लस बीटा, अगर सम की बात हो रही है तो minus times of minus b upon a, x square plus b x plus c में माइनस बी अपॉन ए, यानी एक्स के साथ जो लिखा हुआ है उसका नेगेटिव कर दो, माइनस फाइव लिखा हुआ है तो उसका मैंने नेगेटिव कर दिया और नीचे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट लगा दिया, ठीक है? एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है वन, यानी ये हो जाएगा आपका फाइव, ठीक है? और ये क्या कह रहा है? Product of roots of g of x कह रहा है आपका कि प्रोडक्ट ऑफ़ रूट्स कितने हैं, ठीक है? तो प्रोडक्ट ऑफ़ रूट्स का होता है constant term upon coefficient of one, ठीक है? एक्स स्क्वायर, यानी ये हो जाएगा आपका six upon one is equal to six, ठीक है? ये हो गया आपका आंसर। यार इस तरीके से क्वेश्चन नहीं आएँगे, आपके जानते हो क्वेश्चन कैसे आएँगे? आपसे वो दे देंगे कि ये इतनी एक ये क्वेश्चन है, अब आप निकालो one upon alpha plus one upon beta कितना है, ठीक है? मैं चाहूँगा कि पॉज करके करो यार, ठीक है? पॉज तो कर ही लिया होगा। अब करते हैं हम लोग question. One upon alpha plus beta लिखा है, अगर हम लोग एलसीएम ले लें तो ये बन जाएगा alpha beta upon alpha plus beta, right? इस तरीके से बन जाएगा। अगर ये इस तरीके से बन गया तो क्या हम लोग इसको लिख सकते हैं ऐसे कि अल्फा प्लस बीटा कितना है आपका? अल्फा प्लस बीटा है minus five minus five upon one, यानी नहीं प्लस फाइव अपॉन वन है। और अल्फा बीटा कितना है? अल्फा बीटा है आपका सिक्स अपॉन वन, ठीक है? और इसको मैंने क्या किया, सॉल्व किया तो ये बन गया मेरा आंसर आया फाइव अपॉन सिक्स, यानी इसकी वैल्यू कितनी है? फाइव अपॉन सिक्स, ठीक है? इस तरह के क्वेश्चन पूछेंगे वो लोग, वो लोग आपसे सिंपल क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, समझ रहे हो? आपसे वो पूछ लेंगे वन अपॉन अल्फा स्क्वायर, ठीक है? अरे <laughs> एक मिनट यार, sorry, one upon alpha square plus one upon beta square, इसकी वैल्यू कितनी होगी, ठीक है? इस तरीके से ये लोग क्वेश्चन पूछेंगे, लेकिन आपको आना चाहिए। मेन चीज है यार कि आपको बस मेन फॉर्मूले याद हैं कि नहीं, ठीक है? और आपको बेसिक आइडेंटिटीज तो याद होनी चाहिए, ठीक है, कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है? ये सारे फॉर्मूले तो आपने पढ़े ही है ना, ये सारे फॉर्मूले आपके काम आएँगे इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने में, ठीक है? ये आपको याद होना चाहिए, अच्छे से नोट कर लीजिए। अब चलते हैं यार इसको मिटाने। अब बात आती है यार किसकी, अब बात आती है हमारी इज्जत की, ठीक है? इज्जत नहीं यार, क्यूबिक polynomial क्या चीज है? क्यूबिक polynomial, राइट, इसकी बात कर रहे हैं। हाँ, क्यूबिक, क्यूबिक polynomial की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? क्यूबिक polynomial की। क्यूबिक polynomial क्या होता है यार आपका? क्यूबिक polynomial हो गया a x cube plus plus b x squared plus c x plus plus नहीं प्लस डी बराबर बराबर नहीं यार, जब polynomial लिखा है तो is equal to something कुछ लगाएँगे नहीं, is equal to लगा दिया तो, तो यार वो इक्वेशन हो जाएगी, ठीक है? क्या हो जाएगी? इक्वेशन। ये हो गया। अब इसमें भी यार हम लोग वैरायटी ले सकते हैं, ठीक है? मान लीजिए इसके Zeroes क्या क्या हैं, अल्फा होंगे, बीटा होगा बुद्धुओं, सही से देखो, ये डिग्री थ्री है। बुद्धू कैसे हुए यार, बता दिया होगा तो हमने सुना नहीं होगा। ठीक है, अल्फ़ा बीटा और गामा, ठीक है, कितने Zeroes हुए इसके? तीन, ठीक है, कितने Zeroes हैं? तीन, अल्फ़ा बीटा एंड गामा। तो यार हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग ऑपरेटर अगर लगाएँ तो alpha plus beta plus gamma कर सकते हैं। हम लोग और क्या कर सकते हैं, हम लोग अल्फ़ा बीटा गामा जैसे नॉर्मल प्रोडक्ट करते हैं, और हम लोग टू एट अ टाइम ले सकते हैं। टू एट अ टाइम का two two at a time का क्या मतलब है मेरा यार, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, ये हो गया, ठीक है, क्या हो गया, alpha plus beta plus gamma, alpha beta gamma और alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, ठीक है, मतलब टू एट अ टाइम करके तरीके से हमने प्रोडक्ट लिया, ठीक है। आ, ये माइनस नहीं है, ठीक है, इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा। Alpha plus beta plus gamma कितना होगा, ठीक है, मैं बता दूँ यार, ये होगा आपका बी अपॉन ए, ठीक है, ये कितना होगा आपका, ये होगा आपका डी अपॉन ए, और ये कितना होगा आपका, ये होगा आपका सी अपॉन ए। मैंने कैसे याद किया था, ये है फ़र्स्ट नंबर पे, ये है आपका सेकंड नंबर पे, ठीक है, ये सेकंड नंबर पे नहीं है, ठीक है, ये है आपका थर्ड नंबर पे और ये है सेकंड नंबर पे। माइनस प्लस माइनस, यहाँ यहाँ पे माइनस होगा, यहाँ पे प्लस होगा और यहाँ पे माइनस होगा, ठीक है, इसको अच्छे से यार नोट कर लीजिए, ठीक है। क्या है फॉर्मूला, माइनस प्लस माइनस, ठीक है, alpha plus beta plus gamma लगाओगे तब माइनस बी अपॉन ए, ठीक है, अल्फा बीटा गामा लगाओगे तो minus D upon A, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha करोगे तो आपका हो जाएगा ये सी अपॉन ए, ठीक है, कितना हो जाएगा सी अपॉन ए। इसको अच्छे से नोट कर लीजिए, ठीक है, इसको अच्छे से नोट कर लीजिए। अब क्या हो जाएगा यार, ये आपका हो गया C upon A minus D upon A minus B upon A. मैंने कैसे कैसे याद किया है, नॉर्मल एक तो होता है अल्फा बीटा प्लस गामा, ठीक है, सबका नॉर्मल सम कर दिया। दूसरा होता है आपका कि alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, ठीक है, इस तरीके से होता है। एक होता है अल्फा बीटा गामा, ठीक है, ये होते हैं, ठीक, इस तरीके से होते हैं। अगर alpha plus beta plus gamma की बात करें, किसकी बात करें, alpha plus beta plus gamma की बात करें, तो ये होगा आपका बी अपॉन ए, ये होगा आपका सी अपॉन ए और ये होगा D upon A. Minus plus minus, minus plus minus, B C D A A A, ठीक है, ए सब में नीचे डिनोमिनेटर में सब में ए है, ठीक है, फिर बी सी डी है, फिर माइनस प्लस माइनस है, क्या है, माइनस प्लस माइनस, ठीक है, इस तरीके से मैंने याद किया था। मान लीजिए क्वेश्चन उठा लिया हमने, हमने क्वेश्चन क्या उठा लिया, हमने उठा लिया two x cube plus plus five x squared minus six x plus three. अब आप इसके सम ऑफ़ रूट्स बताओ, सम ऑफ़ रूट्स कितना होगा इसका? सम ऑफ़ रूट्स होगा माइनस बी अपॉन ए, यहाँ पे ये बी है, ठीक है, मतलब कोएफिशिएंट ऑफ़ एक्स स्क्वायर का माइनस, ठीक है, माइनस फाइव अपॉन टू, यानी इसके लिए हम वैल्यू निकालेंगे माइनस फाइव अपॉन टू। फिर हम अगर alpha beta plus beta alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha करते हैं तो वो हमारा कितना निकलेगा, सी अपॉन ए, यानी माइनस सिक्स अपॉन टू, क्या निकलेगा, माइनस सिक्स अपॉन टू बराबर माइनस थ्री, ठीक है। और अगर आपका निकलता है अल्फा बीटा गामा, क्या निकलता है, अल्फा बीटा गामा, ठीक है, तो ये वैल्यू कितनी निकलेगी, ये वैल्यू आपकी निकलेगी यार C minus D upon A, यानी minus times of three upon A, यानी ये हो जाएगा माइनस थ्री अपॉन टू बराबर माइनस डी अपॉन ए बराबर अल्फा बीटा गामा, ठीक है। ये हो गया यार आपका यहाँ पे क्यूबिक polynomial का हमने एक एक क्वेश्चन उठा लिया। यार अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों में शेयर करना, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में शेयर करो, नॉलेज ही बढ़ेगी, ठीक है। और सबको अगर पसंद आया है वीडियो तो यार लाइक करना ना भूलना। अगर कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा कि उनको इसी वीडियो में उठा लूं, ठीक है। आखिरी में कमेंट सेक्शन में मैं ही जवाब दे दूं, ठीक है, नहीं तो मैं उनको नेक्स्ट वीडियो में उठा सकता हूँ, ठीक है। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.